Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज हम दूसरा जो आपका यूनिट है, सेकंड यूनिट है chemistry का, जिसमें हम very short answer type question पढ़ रहे हैं, ठीक है, या वन लीनियर क्वेश्चन आंसर पढ़ रहे हैं, ठीक है, यानी कि एक लाइन में आपको आंसर देना है, ठीक है। तो सेकंड यूनिट है, इसमें हम बात करेंगे क्वेश्चन की। अब तक हमने ट्वेल्व क्वेश्चन, जो आपका फर्स्ट यूनिट है, इसमें ट्वेल्व क्वेश्चन दिए थे, जिनको हमने डिस्कस कर लिया, जान लिया है, ठीक है, क्या लिखना है, किस तरह से लिखना है। सेकंड यूनिट में हम पढ़ेंगे वन लीनियर क्वेश्चन आंसर। तो थर्टीन क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि प्रोटीन नाम किसने दिया था, जो प्रोटीन शब्द है वो किसने दिया था, ठीक है। तो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आंसर पढ़ते समय हमने जाना था कि जो प्रोटीन शब्द है ये किसने दिया था, आपका मुल्डर ने दिया था। किसने दिया था? मुल्डर ने दिया था, ठीक है, मुल्डर ने दिया था, ठीक है। कब दिया था? नाइनटीन थर्टी एट में दिया था, ठीक है। किसने? मुल्डर ने। कब? नाइनटीन थर्टी एट या उन्नीस सौ अड़तीस में, ठीक है। तो क्या रहेगा भाई आंसर, क्या हो जाएगा आपका? मुल्डर। कब? नाइनटीन थर्टी एट, यानी कि प्रोटीन शब्द मुल्डर ने कब दिया था? उन्नीस सौ अड़तीस में दिया था, ठीक है। अगर प्रोटीन शब्द पूछ लिया जाए या प्रोटीन नाम किसने दिया था, क्या लिखना है? मुल्डर ने। कब? उन्नीस सौ अड़तीस में, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन अगर हम देखें, क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? फोर्टीन कह रहा है जंतु अपने प्रोटीन को कहाँ से व्युत्पन्न करते हैं, कहाँ से ड्राइव्ड करते हैं, ठीक है, या कहाँ से इसको इनटेक करते हैं, कौन? जंतु। जंतुओं में अगर हम बात करें कि जो आपका प्रोटीन है वो कहाँ से उनमें उत्पन्न होता है, ठीक है, तो जंतुओं में जो प्रोटीन है वो कहाँ से मिलता है भाई? वो सभी मिलता है आपका पौधों से, ठीक है, प्लांट से। तो जंतु प्रोटीन कहाँ से ग्रहण करते हैं? प्लांट से ग्रहण करते हैं, ठीक है, याद रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है जंतुओं में प्रोटीन का संश्लेषण किन अम्लों द्वारा होता है? भाई याद रहेगा ना, किन अम्लों द्वारा, ठीक है, जो प्रोटीन है वो अम्लों से बनती है, ठीक है। कहने का मतलब ये हमने पहले पढ़ा था कि जो आपका प्रोटीन्स होता है वो अमीनो अम्ल से मिलकर बना होता है, और ये भी कह रहा है कि किन अम्लों से, किन अम्लों के द्वारा होता है, ठीक है, किसका संश्लेषण? प्रोटीन का संश्लेषण। तो हम जानते हैं कि जो आपका प्रोटीन है वो किससे बनता है? अमीनो अम्लों द्वारा बनता है, ठीक है, किसके द्वारा बनता है? अमाइनो एसिड्स द्वारा आपका जो है प्रोटीन बनता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है कौन से खाद्य पदार्थों में सबसे अधिक प्रोटीन पाई जाती है, ठीक है, तो याद रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे अधिक प्रोटीन कौन से खाद्य पदार्थों में पाई जाती है, ये आपसे पूछा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या दे रखा है? पनीर दे रखा है, ठीक है, जैसे सोयाबीन हो गया, दालें हो गए, इनमें भी प्रोटीन पाया जाता है, लेकिन कह रहा है सबसे अधिक, क्या कह रहा है? सबसे अधिक। तो क्या लगाना है अभी आपको लिखना है पनीर, क्या लिखना है? पनीर में सबसे अधिक जो है प्रोटीन पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कौन सा खाद्य पदार्थ में सबसे कम प्रोटीन पाई जाती है। अब आपने बताना है कि ऐसा कौन सा खाद्य पदार्थ है, ठीक है, या ऐसा कौन सा आपका फूड है जिसमें सबसे कम प्रोटीन पाई जाती है। तो भाई ये आपका होता है केला, ठीक है, क्या होता है? केला, जिसमें बहुत ही कम मात्रा में जो है आपकी प्रोटीन पाई जाती है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? केला, ठीक है, जिसमें बहुत कम मात्रा में प्रोटीन पाई जाती है।
क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है त्वचा, बालों तथा नाखूनों में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? त्वचा, बाल और नाखून, ठीक है, जिनसे हमारी त्वचा बनी होती है, जिनसे हमारे बाल बने होते हैं, जिनसे हमारे नाखून बने होते हैं, तो ये सभी हमारे प्रोटीन से बने होते हैं, लेकिन इनमें कौन सा प्रोटीन होता है ये आपने बताना है, ठीक है। तो इनमें अगर हम बात करें तो इनमें आपका कैरेटिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। कौन सा पाया जाता है अभी? कैरेटिन नामक प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आंसर आपका? कैरेटिन प्रोटीन, जो कि आपके त्वचा, बाल और नाखूनों में पाया जाता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें तो कह रहा है मांसपेशियों में, मांसपेशियों में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? जो हमारी मसल्स होती हैं, मांसपेशियां होती हैं, उनमें कौन सी प्रोटीन पाई जाती है ये आपने बताना है, ठीक है। तो भाई मांसपेशियों में आपका मायोसिन नाम का प्रोटीन पाया जाता है। कौन सा पाया जाता है? मायोसिन नाम का प्रोटीन आपका मांसपेशियों में पाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है हाइड्रोलिटिक एंजाइम है। क्या है आपका? हाइड्रोलिटिक एंजाइम है, ठीक है। क्या है? ठीक है, हाइड्रोलिटिक क्या है आपका? एंजाइम, लेकिन है क्या ये पूछ रहा है, ठीक है। हाइड्रोलिटिक एंजाइम क्या है, यानी कि इसका कार्य क्या है, ये क्या करता है, ये आपने बताना है। तो ये भाई आपके पाचन में सहायता करता है, किसमें? डाइजेशन में सहायता करता है, ठीक है, hydrolytic enzyme. Question number twenty one, insulin क्या है? तो भाई इंसुलिन क्या है आपका? इंसुलिन भी आपका एक तरह का प्रोटीन ही है। क्या है आपका? इंसुलिन भी एक तरह का आपका क्या है? प्रोटीन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कह रहे हैं एंजाइम क्या है। अब पूछ रहा है कि जो आपके एंजाइम्स होते हैं वो क्या है। इंसुलिन क्या है आपका? प्रोटीन, ठीक है। तो एंजाइम क्या है आपका? तो एंजाइम भी आपका क्या हो जाएगा? एंजाइम आपका प्रोटीन। अब ध्यान रखना है कि जो आपके एंजाइम होते हैं क्या होते हैं? एंजाइम होते हैं, ठीक है। एंजाइम आपके प्रोटीन होते हैं, लेकिन सभी प्रोटीन आपके एंजाइम नहीं होते हैं। ये हमने लॉन्ग आंसर में भी पढ़ा था। एंजाइम प्रोटीन होते हैं लेकिन सभी प्रोटीन्स आपके एंजाइम नहीं होते हैं, ठीक है। इस बात को आपने याद रखना है, ठीक है। एंजाइम प्रोटीन होते हैं लेकिन सभी प्रोटीन्स आपके एंजाइम नहीं होते हैं, ठीक है। इतना आपने याद रखना है। तो एंजाइम क्या है आपका? एक तरह का प्रोटीन है, ठीक है। क्या है? प्रोटीन है। तो ये तो था आपका सेकंड यूनिट, जो कि वेरी शॉर्ट आंसर या वन लीनियर क्वेश्चन आंसर हम पढ़ रहे थे। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.